सब्सक्राइब कीजिए आप सभी का आई एफ चोईस में और आज बात करूंगा एक नए प्रेटिस सेट के साथ देखिए आज की बार कंपेटिसन जो है वो बढ़ने वाला है तो आपको तयारी तो करती रहने चाहिए तो मैं तो ज्यादा टाम बेस्ट करूंगा नहीं आपक अब देख रहे हैं वी और एवाइड लॉट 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 दिखे एवाइड आवेज फॉलोग भाई बाई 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 भाई हमेशा आता है तो इसका फॉस्ट अंसर हो जागा इनकी आप जातर देखें मुस्ट अब देखिए बाई चलता है ऐसा चिंता मत कीजिए कि बाई बाई नहीं होता लेकरकित ऐए बाई बाई कि साथ ही चलता है नोलेक्स कुम आप देखिए he has not yet recovered required from his illness होता है required from होता है मेशा followed करता है from को recovered from his illness ठीक है और को इसमें option है नहीं required by नहीं होगा बिद नहीं होगा to be नहीं होगा required from होगा and next question आप देख रहे हैं he boosted his accomplished मैं आपको होता दू बूस्टेड हमेशा off को लेके चलता है तो इसमें देख लिजी कहा है boosted off कभी देखोगे ना तो boosted off ही आप देख सकते हैं जहां स्यादा boosted off यह boosted off ही चलता ठीक है तो इसमें आप दूने off कहां यह नहीं और यह नहीं और यह नहीं और यह रहा तो यह हमारा राइट आंसर हो जाएगा तो चलिए और कुछ नेक्स्ट पर चलती बीड़े ज्यादा बड़ी होती है इसलिए मैं जलसे यह कराने के कोसित कर रहा हूं तो यह वेल क्या होता है अपने कभी भी अपने जो फेपर आताँ आ पकि यह थो अपने पेपर को एक बहुत बहुत बढ़ा बिंदल बनाकर उसे बांध लीना तो उसे बोलें के बेल बेल यहां कि पेपरों को कागज का जो बहुत बड़ा मासदब पेपर वन जाता नहीं बहुत भारी उसे बेल होता है लेकिन बीए आईल बेल मिसले होता है किसी जमानत पर छूटना तो यहां जो शूट करेगा होगा राज वाज रिलिज्ट वेल तो राइट अंसर हमान अधिक्ता तो अधिक्ता तो चलेगी नहीं यहां पर एक्सेज में तो होती है पहुंच आई हेवन इजी एक्सेश्ट चीफ मनिस्टर ठीके एक्सेश्मी अप्रोच आई होप समझ में आ रहा होगा नेक्स पर चलते हैं बिना टाम बेस्ट की अब नेक्स कुस्टन आप दे अप्टिमिस्ट मतलब होता है आशावादी पैसिमिस्ट अप्टिमिस्ट हमेजा याद रखना यह आपको वन वर्ड में भी मिलते हैं इधर भी मिलते हैं बहुत जगह मिल जाते हैं यह पैसिमिस्ट अप्टिमिस्ट यह जादा इसे जादा पूचे जादा ठीक है और इसम pessimistic pessimistic का में सा अपोजिट बड होता है अब freedom अमालीची इसमें दिया अगा freedom freedom में सोची दे आजा दी और slavery में सोती है दाश दो दाश होते है न वहीं होते है slavery जो दाश बन जाते हैं तो all independence यह भी नहीं है and dependence यह भी नहीं है णोटरिटी ये भी नहीं है। फ्रीठ का आपॉसलिट है। हम उप्सुन यह तो एदे नहीं है। हम तो मतलब Надब मैंसा भी होता है। अन्नेसिसरी भी नहीं एंड कंपल्सरी यास कंपल्सरी होता है वो करना ही करना होता है all the question attempt is compulsory तो आपको करने ही करने पढ़ेंगे आर्बिटरी यसा नहीं जैसे कि माली आप कंपल्सरी में बता दू कि आपको एक्जाम पास करने के लिए लगवग लगवा आपको टॉप तक जाने के लिए आपको अब नेगेटिव मार्किंग हो गई है तो कम से कम 32 नंबर तो लाने कंपल्सरी हैं स्लेक्शन लेने के लिए ठीक है एंड जो नेक्स्ट आप देख रहे हैं चूज तर रोंग इस्पल्ट वार्ड देखें सी ओंप तो कंप्ली में तो कोई दिक्कती नहीं है सी ओंपल्सरी में पूरा का पूरा पूरा सही है एफ यू एल एफ ये पिछली साल पूरा कुष्चन आया था यह पूछने के लिए यह देख लेना फ यू एल एफ यू एल सही होता है करेक्ट होता है कंप्ली में दिख लें जी आर डवल एम यहार ग्रामर कि आपको यह सही लग रहा मैं बता दू जी आर एवल एम ए आर होता है ग्रामर कभी भी उठागे लेखे लेने किताब ठीक है वह में बहुत बहुत धाथ लोग कंवर स्थमान कि छोटी-छोटी चीजह देखतें नहीं है जाटा छोटी-छोटी चीजह देखतें नहीं जी आरे दवल में यूत ब्लेह है ऐँ तर तो आप देखें जो क्यों डिच्टेवल घरए office for which no salary is paid is देखिए जो बिना सेलरी के काम किया जाता उसे बोलते हैं honorary और honorary क्या ये हो एन ओ आर यार वाई ओनरी को बिना सेलरी के जो काम करते नहों और ये वर्ड आपको को भी मैच ही नहीं करेंगे ठीक है वन वर्ड फॉर एन ओफिस विच नो सेलरी इस पेड इस और रड़ी हमेशा या रखना है वन वर्ड में बहुत जादा पूछा जाता है अब जो नेक्स कुस्चन देख रहे हैं आप इनमें आप पूर रोंग पोर्सन हमेशा की तरह चांट नहीं है और इस देरेस्ट तुहिंम् देंल युज करो या कैसे किसमें में एस विवाली में कमी है आप बोलेंगे पैंचाने कैसे देखे यहां देंल लगाया देंज करनाता है comparative degree में देन का यूज होता है लेकिन यहां क्या superlative degree dearest तो यहां कमी हो जाएगी यहां dearer हो जाएगा dearer not dearest ठीक है तो b-volume कमी हो गई I hope समझना आगा क्यों यहां देन लगा इसलिए यह मानने जाएगी comparative degree है मानने क्या यह है comparative degree हिम देन लौ इसलिए देन से में तो समझ लिया यहां देन है समझना क्या उसमें पता ही चल जाता है अगर देन है तो यह comparative degree है और यहां dearest की जगा एक superlative degree हो जोती है तो यहां dearer हो जाएगी यह यहार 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 जाएगी वह बस जाएगा के लिए तो सी वाले में कमी है और कहीं भी कोई दिक्कत ही नहीं तो यहां इस कर दो इस ग्रास क्योंकि यह सिंगलर फोर्म है ना तो सिंगलर फोर्म में सिंगलर बरवाईगी तो यहांस लगाना पड़ेगा और जो next question देख रहे है वह है वह है he write a letter to his mother on every Sunday he write a letter देख लेए यह letter to his इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो यह ठीक है mother on every Sunday इसमें भी कुछ दिक्कत नहीं है आप जानी दिक्कत है वह इसमें अब देखे वह अपनी माता को प्रतेक संदे एक पत्त लिखता है यह लिखता है every Sunday के habitual sentence किसमें होता है अब बुले को sense से नहीं पढ़ रहे हम तो लिखा है वह पढ़ करेंगे तो हवी चल किसमें होता है हम चल होता है प्रदेंट इस पता चल्ल हएí है विखता है तो इसमें प्रदेंट indefinite होगा थी नहीं, he writes he writes a letter to his mother on every Sunday I hope clear हुआ हुआ and next पर चलते हैं बस कुछ और कुछन और रहे हैं देख लीजे a quarrel across a rose sorry a quarrel, अब जो next question है वो है, a quarrel a rose the twins दो बीच में हो रहा है, तो यहां स्थीधी सी वाद बिट्वीन का यूज होगा a quarrel arose between the twins ठीके, between the twins हमेशा जाद रहा है between the twins ही होता, ठीका अब यह next question आप देख रहे है being fine he was imprisoned तो मैं आता दू in spite का यूज नहीं हो सकता despite of का नहीं हो सकता besides of, besides of besides का मतलब होता है attrict उसके fine के attrict उसे बंदी भी माना गया बंदी भी बना, ठीका उसे fine नहीं हो, बंदी भी इसका अर्थ है, उन्नीस में कुश्चन आप देख रहे है he worked hard अब आप बोलोगे इसमें से मैं क्या दू देखिए यहां पर second form यूज की गई है तो अगले sentence में भी second form होनी चाहिए अब ढूलीजिए कौन से second form क्योंकि term and tense का rule है अगर first sentence second form यूज हुई है past में है तो जो अगले आने वाला है वो भी past में होना चाहिए तो यह मैं यूज की गई यह past में यह can use के यह भी past में नहीं है या फिर यूज किया गया यह भी past में यह might use किया यह past में यह निक हमार जो right answer होगा वो इन तीनों को छोड़कर यह हो जाएगा so so that he might become rich यानि उसने बहुत मैनत की अब समस्क्राइब पहला जो second form में तो दूसरा भी second form में है तो में की my second form है and जो last and जो अंतिम question है आपकी सामने वो है work hard अब इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा work hard पहले आप यह समझी है पहले मैं आपको बता दूँ कि यह least होता नहीं L E S T list जो आप यहां देख रहे हैं यह वाला list यह वाला list यह वाला list आप देख रहे हैं तो इसमें एक rule बताना चाहूँगा आपको पहले वो समझी जो least होता नहीं list L E S T वो always follow करता शुड़ को हमेशा ठीक है यहां पूरे लेगनी पारा शुड़ देखे में बता दू जो least होता है वो always शुड़ को follow करता है अब जहां list आपको देखे 90% मालो कि वहां पर सुड़ भी होना चाहिए 90% cases में list के साथ सुड़ होना ही चाहिए अब देख लीजे इसमें कौन से में सुड़ है list के साथ list you will fail list you have failed list you may fail देखे जो सीमा कुशन है शीमा जो ऑप्सन है शी अप्सन वो लीस्ट यू शुड़ फेल यानि कि लीश्ट है जो फॉलो करता है मैंने बतायता आपको तो इसमें है तो हमारा जो राइट अंसर होगा वो यहीं हो जाएगा लिश्ट यू शुड़ फेल तो आई होप दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई हो पसंद आई तो या लाइक कीजिए और मैं हमेसा कहता रहता हूं तो आपने शेर नहीं करते वीडियो तो यार वीडियो को शेर भी कर दीजिए वाट्सप पर शेर कर दीजिए कोई देकरने उनका भी वला हुआ आप भी मैं बनता हूं आपके एक और नए फ्रेस्ट कमाल न्यू प्रेक्टिस सेट के साथ तब तक के लिए जैन जैवाज दिखिए